ये दो चीज़ आपके कटहल के पौधे को फलों से भर देंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके कटहल के पौधे में फल नहीं आ रहे हैं तो इस Video में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप अपने कटहल के पौधे से ढेर सारे फल कैसे प्राप्त कर सकते हैं। अभी February का महीना चल रहा है और अभी February के महीने में अगर हम अपने कटहल के पौधे पर कुछ ज़रूरी काम करते हैं तो हमारे कटहल के पौधे गर्मी में फलों से भर जाएंगे। ये जो मेरा पौधा आप देख पा रहे हैं ये एक साल का पौधा है और ये ग्राफ्टेड प्लांट है, ये इसका ग्राफ्टेड एरिया है। अगर आप कटहल के पौधे से जल्दी फल पाना चाहते हैं तो अपने गार्डन में ग्राफ्टेड प्लांट को लगाएं ताकि आपको जल्दी फल मिल सके। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि इस एक साल के पौधे में एक फल भी लग गया है, यानी फल लगना अभी कटहल के पौधे में शुरू हो गया है। लेकिन हमें कुछ ज़रूरी काम यहाँ पे करने होंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल simple home gardening को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली Video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहला काम हमें ये करना है अपने कटहल के पौधे में कि उसकी अच्छी तरह से गुड़ाई कर देनी है। देखिए, किसी भी पौधे में गुड़ाई करने के अनेकों फ़ायदे होते हैं। जैसे गुड़ाई करने से खरपतवार आसानी से निकल जाता है, पौधे में सूरज की रोशनी और ऑक्सीजन जो उसके रूट्स को मिलने चाहिए वो आसानी से पौधों को मिलती है, जिससे पौधे की ग्रोथ अच्छी हो जाती है। तो आप किसी भी पौधे जो ज़मीन में आप लगाए हुए हैं उसकी गुड़ाई अवश्य एक महीने में करें। तो मैंने अच्छी तरह से अपने कटहल के पौधे में गुड़ाई कर लिया है और अब मैं इसकी खरपतवार को हटा देता हूँ। देखिए, खरपतवार जो पौधे के नीचे उगे होते हैं वो प्लांट के एक्स्ट्रा न्यूट्रिशंस को लेते रहते हैं और वो न्यूट्रिशंस पौधे को नहीं मिल पाता है। तो आप खरपतवार को हमेशा हटाते रहें और उसकी अच्छी तरह से गुड़ाई करते रहें। अब अगला काम हमें ये करना है कि एक मेड़ सा बनाना है, यानी पौधे से एक फीट की दूरी के बाद एक गड्ढा सा चारों तरफ सर्कल में बना लेना है और अब हम उसमें खाद ऐड करेंगे। ये गोबर खाद है, पुरानी गोबर की खाद हमें दो केजी लेनी है, यानी एक साल के पौधे के लिए आप दो केजी गोबर के खाद लें। अगर आपका पौधा बड़ा हो तो आप गोबर खाद की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अगर आपके पास गोबर खाद नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट का भी यूज कर सकते हैं। चारों तरफ सर्कल में आप इस गोबर खाद को गड्ढे में डाल दें और उसके बाद नेक्स्ट Fertilizer हम लेंगे, ये नीम खली है। नीम खली पौधों को कीड़ों मकोड़ों से बचाता है और साथ में ये Fertilizer का भी काम करता है, जिससे पौधे के जड़ों में जो भी बीमारियां होती है, कीड़े होते हैं, वो किल हो जाते हैं। तो नीम खली अपने पौधे में गुड़ाई करके अच्छी तरह से मैं चारों तरफ सर्कल में दे देता हूँ। गोबर खाद मैंने पहले ही ऐड कर दिया और अब नीम खली दे देता हूँ।
और इसके बाद मैं एक और फर्टिलाइज़र इसमें ऐड करने वाला हूँ और वो फर्टिलाइज़र है मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र। ये मस्टर्ड केक पाउडर है, सरसों की खली के खली का पाउडर जो होता है, इसे मैंने ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है। ये भी काफ़ी न्यूट्रिशन से भरपूर होता है, यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम के साथ साथ इसमें बहुत सारे मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो किसी भी पौधे की ग्रोथ और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट के लिए काफ़ी यूजफुल माने जाते हैं। तो सभी फर्टिलाइज़र, ये तीनों फर्टिलाइज़र को हमने सर्कल में अच्छी तरह से फैला दिया है और जिस मिट्टी को मैंने गड्ढे से निकाला था अब उसी मिट्टी को वापस हमें गड्ढे में भर देनी है। यानी जो भी फर्टिलाइज़र हमने कटहल के पौधे में चारों तरफ सर्कल में दिया है उसे मिट्टी से हमें ढक देना है ताकि कटहल के पौधे को भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशंस मिले और उसके बाद उसमें अच्छी तरह से फ्लावरिंग हो और ढेर सारे फल लगे। मिट्टी को यहाँ पे हम थोड़ा बराबर कर लेंगे ताकि चारों तरफ मिट्टी जो है वो फैल जाए रूट्स के पास। और इसके बाद इसमें हम पानी लगा देंगे। पानी इसमें हमें अभी भरपूर देनी है, कम पानी अभी आप इसमें नहीं दें। किसी भी फर्टिलाइज़र देने के बाद किसी भी पौधे में, अमरूद हो चाहे आम हो चाहे कटहल हो, आप उसमें भरपूर पानी ज़रूर ऐड करें। और जो हमने ये खाद दिया है प्लांट्स को भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशंस मिलेंगे और इस पर ढेर सारी फ्लावरिंग होगी और आगे चल के वो ढेर सारे फल भी बनेंगे। उम्मीद करता हूँ कि ये Video आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। दोस्तों अगर ये Video आपको पसंद आए तो हमारे Video को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल simple home gardening को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Video में किसी नई चीज़ और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.